नमस्कार दोस्तों, studywithhappiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, एक हफ्ते पहले हमने क्वेश्चन एंड आंसर की एक सीरीज़ स्टार्ट की थी, ये उसी का सेकंड पार्ट है दोस्तों। तो वीक में इस तरीके का एक वीडियो आपको मिला करेगा जिसमें आप लोग एक क्वेश्चन हुआ करेंगे और मैं उसके आंसर दिया करूँगा। दोस्तों, एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया था मुझसे कि rrb ntpc में कौन सी सबसे अच्छी पोस्ट है। तो देखिए, एक पर्सन है जिनका नाम है धीरेश कश्यप जी, उन्होंने खुद आंसर दिया है क्योंकि वो जो है उनके अंकल जी हैं जो कि काम कर रहे हैं अकाउंट ऑफ रेलवे डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो ये वही वाली पोस्ट है दोस्तों, जैसे कि आपको याद होगा जूनियर अकाउंटेंट वाली जो पोस्ट थी rrb ntpc में 2800 ग्रेड पे से लगते ज़रूर हैं, मगर प्रमोशन उसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। मैंने धीरेश जी से कहा है कि अगर हो सके तो इनका फ़ोन एक इंटरव्यू, फ़ोन इंटरव्यू हो जाएगा तो आप लोगों के लिए भी काफ़ी मतलब हेल्पफुल रहेगा और आप लोगों की जो पढ़ाई करने की जो स्पीड है उसमें भी तेज़ी आएगी, ठीक है। और दोस्तों, अगर आपको हमारे इस तरीके के वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर दबाइएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगले हैं दोस्तों रजत सागर जी, इन्होंने कहा है अपना नंबर दे दो। तो आप लोगों को भी पता है दोस्तों कि नंबर देना तो पॉसिबल नहीं है, मगर मैं बहुत ही जल्दी ऐसी व्यवस्था करने वाला हूँ जिससे आप लोग मुझसे वन टू वन चैट के थ्रू जुड़ पाएंगे। जो भी सीरियस एस्पिरेंट हैं, कई बार मैं देखता हूँ वाकई में कई लोगों को हेल्प की ज़रूरत होती है, उन्हें प्रॉपर गाइडेंस नहीं होती है उनके पास, चाहे वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से लेकर हो या फिर कोई मान लीजिए झूठा केस हो गया है, अब उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें क्या ना करें। तो इस तरीके की चीज़ें एक स्टूडेंट की लाइफ में पढ़ाई से अलग अलावा भी रहती हैं। तो ऐसी ही चीज़ें जो है आप मुझसे पूछ सकते हैं और ऐसी व्यवस्था मैं बहुत ही जल्दी कर दूंगा रजत जी। तो नंबर तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा दोस्त, ठीक है। आगे जितेंद्र कुमार जी, जितेंद्र कुमार जी ने कहा है कि हम बाहर रहते हैं और बिना किसी गार्जियन के केवल आप ही मुझसे मोटिवेट, मुझे मोटिवेट करते रहते हैं, thank you. दोस्तों, मुझे नहीं पता कि हमारे वीडियो कौन-कौन लोग देख रहे हैं। कई बार तो ऐसे लोग भी देखते हैं जो कि वीडियो देखते ही डिसलाइक मार देते हैं, वीडियो नहीं देखते हैं बल्कि गालियां भी देने लगते हैं। मगर जितेंद्र कुमार जी जैसे भी कई लोग हैं जिन्हें हमारे वीडियो से लाभ हो रहा है। तो दोस्तों, आप लोगों के जो कमेंट हैं वो मुझे प्रेरित करते रहते हैं कि मैं और भी ज़्यादा आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँ। धन्यवाद जितेंद्र कुमार जी। अब यहाँ पर जो है इनका नाम तो नहीं पता, स्काई नाम से इन्होंने बनाया है यूट्यूब जो इनका यूज़र नेम है। इनका कहना यह है कि अभी ये जो हैं प्राइमरी टीचर बयालीस सौ ग्रेड पे में नौकरी कर रहे हैं, तो लोअर पीसीएस या अपर पीसीएस इसमें से किसकी तैयारी करना बेहतर होगा। तो स्काई जी, मैं यहाँ पर आपसे कहना चाहूँगा, देखिए जैसे प्राइमरी टीचर का आपने बयालीस सौ ग्रेड पे में मान लीजिए नौकरी कर रहे हैं और यहाँ पर आपको अच्छा खासा समय मिलेगा कि जो है आप तैयारी आगे कर सकते हैं। मगर बात ये रहेगी कि आपके राइटिंग स्किल अगर अच्छे हैं तो, तो आप अपर पीसीएस की तरफ जाइए। और मान लीजिए अगर आपको इतने ज़्यादा सहज नहीं है राइटिंग स्किल में, मान लीजिए निबंध लेखन में या किसी सब्जेक्ट पे पर्टिकुलर बहुत अच्छी कमांड नहीं है, क्योंकि अपर पीसीएस में कोई ना कोई सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए जिसमें आपकी महारत हासिल हो, जिसे आपको अच्छे से लिखना पड़ेगा।
मगर लोअर पीसीएस के अंदर इस तरीके का कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं होता, वो एक जनरल कंपटीशन की तरह होगा यूपी के, ठीक है। तो ये अब आपको तय करना है कि आप किसमें जाना चाहते हैं। मैंने दोनों का आपको बता दिया कि राइटिंग स्किल अगर आपके ज़बरदस्त हैं तभी आप पीसीएस की तरफ जाएं, अदरवाइज देखिए मान लीजिए अच्छे नहीं हैं मगर आपका सपना है यहाँ पर पीसीएस में जाने का, तो आप कोचिंग वगैरह करके या अपने आप को इम्प्रूव करके भी कर सकते हैं। मगर अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े तो आप लोअर पीसीएस की तरफ भी जा सकते हैं। वैसे तो दोस्तों ऐसा कोई एग्ज़ाम बचा ही नहीं है जिसमें कि कंपटीशन आसान हो, तैयारी तो आप लोगों को करनी है। फिर गौरव शर्मा जी, गौरव शर्मा जी ने पूछा है कि सर टेस्ट कब से होंगे? तो गौरव जी और इनके साथ साथ काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कि हमारे स्पीड टेस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, तो मैं उन सभी को सबसे पहले तो दोस्तों माफ़ी चाहूँगा कि अभी तक आप लोगों को टेस्ट प्रोवाइड नहीं करा पाया हूँ मैं। दोस्तों कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम चल रही हैं, अब जितनी जल्दी आप लोगों को है उससे कहीं ज़्यादा जल्दी मुझे है कि मैं जल्दी से टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करूं, तो जल्दी ही आप लोगों को देखने को मिलेगी। और कई लोग पूछेंगे कि क्या इसकी कोई कीमत होगी, तो जी नहीं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगी, ठीक है। तो उसमें कोई आपको घबराने वाली बात नहीं है, सबको टेस्ट सीरीज़ मिलेगी, चाहे वो यूपी स्पेशल के लिए हो या फिर हिस्ट्री के लिए हो, पॉलिटी के लिए हो, ज्योग्राफी के लिए, वो सब आपको मिलेगा, तो उसके लिए परेशान ना हो। फिर है नीतीश जी, नीतीश जी ने कहा है कि मन नहीं लग रहा है पढ़ाई में। ये कई बार होता है, देखिए अगर कभी मन नहीं कर रहा है तो बात अलग है, मान लीजिए एक दो दिन है अगर पढ़ाई का मन नहीं कर रहा है तो आप स्टॉप भी कर सकते हैं, थोड़ा अपने मन को या अपने मूड को जो है फ्रेश करें, उसके बाद दोबारा से लग जाएं। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है सेम रूटीन फॉलो करने से भी कभी-कभी जो है हमारा मन ख़राब होने लगता है, तो आप एक दो दिन जो है बीच में ब्रेक कर सकते हैं, मगर इससे ज़्यादा करेंगे तो फिर इसका मतलब यह है कि आप पढ़ना ही नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो इतना बस थोड़ा बहुत गैप करके अपना एंटरटेनमेंट करके आप कर सकते हैं, और बाकी कुछ होगा तो मैं आप लोगों के साथ हूँ और आप कमेंट कर सकते हैं, मैं बिल्कुल आपकी हेल्प करूंगा कि कैसे मतलब और चीज़ें करनी है। अभी देखिए, अभी कई बार होता क्या है, सिर्फ हम किताबों से पढ़ रहे होते हैं, जबकि मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों, मान लीजिए आपका किताब से पढ़ाई का मन नहीं कर रहा तो कोई डॉक्यूमेंट्री देख लीजिए जो कि आपकी हिस्ट्री से रिलेटेड हो, मान लीजिए प्रथम विश्व युद्ध या द्वितीय विश्व युद्ध। आपको अपने आप को किसी भी तरीके से ऐसे कार्य में लगाना है जो कि आपके पढ़ाई के लिए फ्रूटफुल साबित हो, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं शशि प्रियदर्शी, इन्होंने कहा है सर आपकी मोटिवेशन की वजह से मेरा सिलेक्शन हो गया आरआरबी जेई प्री में 77.9। देखिए ये तो आपकी महानता है कि आप कह रहे हैं कि हमारी मोटिवेशन की वजह से हो गया, जबकि मोटिवेशन के वीडियो पता नहीं कितने पड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा तो कोई रोल नहीं है, बस ये है कि आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं उसका आप लोगों को रिजल्ट मिल रहा है और कहीं ना कहीं मैं आपसे जुड़ा हुआ हूँ, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो आप शशि जी ऐसा मानते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर आकांक्षा गुप्ता जी, इन्होंने तो बहुत ही सभ्य शब्द लिखे हैं, यानी कि बहुत दिन कुछ इन्फॉर्मेशनल वीडियो आया है। आज पहले नॉर्म्स प्रोसीजर और लीगल प्रोसीजर रूल के बारे में समझाते थे, बट आजकल उससे थोड़ा सा डाइवेट हो गए हैं। I know I will you will take it positively. दोस्तों कभी कभी होता है यूट्यूब पे आप लोगों को ऐसा लगता है कि बकवास वीडियो आ रहे हैं, वो तो मैंने कमेंट नहीं लिए, उसमें तो कई अभद्र भाषा का प्रयोग भी हुआ है कि लोगों को लगने लगता है कि बहुत ही मतलब बेकार वीडियो है। मगर दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखिए कि कई बार जो वीडियो हमारे लिए फालतू होता है वो किसी और के लिए काम का होता है। तो जब आपको पता चलता है कि ये वीडियो इस टॉपिक पे है या फिर ऐसा है, तो आप उस वीडियो को ना देखें, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको हर वीडियो को देखना ही है। मान लीजिए आपने कोई चैनल है, अब जी सिनेमा ही है या फिर कोई भी आप चैनल ले सकते हैं। अब ऐसा कोई आपने अपने टाटा स्काई या किसी पे भी ले रखा है तो आप उसके सारे के सारे एपिसोड देखते होंगे। तो अगर आपको पता चला कि ये वीडियो आया है और ये आपको देखना है नहीं देखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो मत देखा करिए, ठीक है। तो यही है। और बाकी मैं जो है जल्दी ही कोशिश कर रहा हूँ कि और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करूँ मैं अपने कंटेंट के अंदर, तो वो जल्दी ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आकांक्षा जी, मैं बिल्कुल इसे पॉजिटिवली ले रहा हूँ और मैं आगे से और भी पूरी मेहनत करूँगा, ठीक है। फिर हैं अनुराग सिंह जी। अनुराग सिंह जी का कहना है कि आप अपना फेस क्यों नहीं दिखाते, ये बताएं। तो अनुराग जी, अभी ऐसा कुछ खास काम मैंने किया नहीं है जिसकी वजह से मैं अपना फेस को ज़्यादा पॉपुलर करूं। तो बस जब लगेगा कि हाँ ज़रूरत है इसकी, जिसके बिना काम नहीं चल पा रहा है, तब देखेंगे। अभी तो फ़िलहाल यही है कि आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा भी अगर हमारी तरफ से सहयोग मिल पाता है किसी भी माध्यम से, चाहे वो गाइडेंस के माध्यम से हो, बुक्स के माध्यम से हो या पढ़ाई के माध्यम से हो। जैसे कि कई लोग हैं टेलीग्राम चैनल पर जुड़े हुए हैं और उन्हें मैं अक्सर पीडीएफ शेयर करता रहता हूँ। वो मैं ओरिजिनेट नहीं करता हूँ, जहाँ भी मुझे मिलती हैं अच्छी पीडीएफ मिलती हैं, चाहे वो हिस्ट्री की हो, पॉलिटी की हो, ज्योग्राफी की हो, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ और वो उसका कोई चार्ज नहीं है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप सभी लोगों से अनुरोध है दोस्तों कि अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। अगर वो लिंक काम नहीं कर रहा है तो पहले टेलीग्राम का ऐप इंस्टॉल करें और फिर वहाँ पर लिखें दोस्तों studywithhappiness, तो आपको हमारा वो मिल जाएगा। बट विदाउट स्पेस लिखना दोस्तों, बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए studywithhappiness में, ठीक है। और वहाँ से आप, मैं कुछ ऑप्शन ओपन कर सकता हूँ जिससे कि आप मुझसे वन टू वन चैट भी कर पाएंगे आने वाले समय में। वो धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे दोस्तों, ठीक है अनुराग जी। और जिसकी भी नौकरी लगे तो अगर आप मुझसे मिलना चाहेंगे तो मैं ज़रूर मिलूंगा, ठीक है। फिर है सक्सेसफुल लाइफ। देखिए अभी आपको पता होगा एक कोल इंडिया का एक फेक नोटिफिकेशन आया था और उस पर मैंने वीडियो बनाया भी था और आप लोगों को बिल्कुल तथ्य के साथ बताया था कि क्यों ये नोटिफिकेशन गलत है। अब इन्होंने मुझ पे क्या इल्ज़ाम लगा दिया है कि न्यूज़ को सही डाला करो, नब्बे हज़ार की भर्ती है, सब फेक है, बेरोजगारों को गुमराह मत करो, पैसा कमाने के चक्कर में धोखा मत दो। मैंने कौन सा धोखा दिया उसमें, जबकि पंक-, देखिए पंकज कुमार जी ने खुद ऐसा कहा है कि ऐसा मत बोलो, पहले खुद देखो। तो देखिए कई बार क्या होता है, लोग वीडियो देखे बिना ही कमेंट करने लगते हैं। तो आप लोगों से अनुरोध है दोस्तों कि आप कम से कम देखिए तो मैंने कहा क्या है उसके अंदर, और फिर उसके बाद कहें कि मैंने धोखा दिया है या पैसे कमाने के चक्कर में ये सब बोला है। तो प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है कि देखा जरूर करा करिए। फिर हम बात करते हैं प्रकाश झा।
और मोस्ट अवेटेड क्वेश्चन जो कि सब लोग जानकारी चाहते हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ की कोई जानकारी है क्या? और आरटी, इन्होंने कहा है कि क्या आप आरटीआई से या अपने सोर्सेज से पता लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आरटीआई का काम, अगर आरटीआई लगानी है तो आप लोग लगाइए, मगर हाँ जो मैं कर सकता हूँ वो ये है कि जो मेरे सोर्सेज हैं, और सोर्सेज क्या हैं, जो हमारे मित्र वगैरह हैं या फिर उन्हें भी कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाती। आपको ही पता होगा, आप किसी भी जगह पर आप जॉब कर रहे हो तो रिक्रूटमेंट सेल बिल्कुल अलग होता है और वो एक तरीके से गोपनीय विभाग होता है, बहुत कम लोगों को जानकारी मिल पाती है। तो जो भी खबर उड़ती हुई मिलती है वो मैं आपको चैनल के माध्यम से बताता हूँ। मगर आप देख रहे होंगे लगभग सात आठ दिन से मैंने कोई न्यूज़ नहीं दी होगी आरओ की, क्योंकि जब तक कोई न्यूज़ मिलेगी नहीं तब तक मैं आपको बताऊंगा कैसे, और जैसे ही कोई न्यूज़ मिलेगी इससे रिलेटेड मैं आपको जल्दी ही बताऊंगा। मगर हाँ, ये बात तो लगभग लगभग कन्फर्म है कि भर्ती तो आएगी। अब वो आगे क्यों बढ़ रही है, क्यों नहीं बढ़ रही है, हर डिपार्टमेंट की दोस्तों अपनी इंटरनल कुछ होते हैं, प्रोसीजर होते हैं, वो अपनाए जाएंगे, उसके बाद ही ये सब चीज़ें आप लोगों के सामने आएंगी। और जो भी लोग होंगे उन्हें मेरी तरफ से पूरा सहयोग मिलेगा। तो जो भी लोग आरओ की तैयारी कर रहे हैं वो कृपया करके लाइक ज़रूर दबाएं, जिससे कि मुझे पता चले कि हाँ हमारे चैनल पे हैं बहुत सारे लोग जो कि आरओ की तैयारी में अभी भी लगे हुए हैं। ठीक है, तो प्रकाश झा जी, तो बिल्कुल आपको भी हमारी तरफ से पूरा सहयोग मिलेगा। तो ये आप लोगों के कुछ क्वेश्चन थे, मुझे लगता है कि ये सीरीज़ आप लोगों को काफ़ी अच्छी लग रही होगी। तो वीक में एक बार आपको इस तरीके से ज़रूर मिला करेगा। जल्दी ही मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।